क्या आपको बतारी हूं होता क्या है जैसी ही क्लोरीन दो एटम है है क्लोरीन के लें सकते हैं हाइड्रोजन है यह दो एटम है तो इनके बीच में कॉन सा नशी आप से यह देखो, क्लोरीन की negativity 3 है, यानि कि काफी ज़्यादा है shared pair के लिए इसका attraction, दौनों की 3 है और इनका difference किया है 0, तो यह shared pair ठीक बीच में रहने वाला है, यहाँ पे hydrogen की negativity है, दौनों की कितनी है, 2.1, और इनका difference कितना आ रहा है, 0, तो यहाँ पे दौनों का ही जो shared pair के लिए attraction है, वो बहुत ज़्यादा है, मैंने आपको बताया था, अगर एटम की individual negativity 1.7 या इससे ज़्यादा होती है, तो हम उसको ज़्यादा मानते हैं, कि उसका shared pair के लिए attraction ज़्यादा है, अब इनका difference क्योंकि 0 है, तो यह shared pair क्या रहे हैं बीच में रहेगा, यहाँ पे दौ आटम मैंने अलग-अलग ले लिए हैं, एक hydrogen और एक chlorine, इसकी negativity 2.1 और इसकी क्या है तो यहाँ आगे इन दौनों की negativity क्या है, एक पाइंट साथ से ज़्यादा, इसका मतलब दौनों ही electronegative है, shared pair के लिए इनका attraction है, लेकिट अलग-अलग है, एक का थोड़ा सा कम है, एक का थोड़ा सा क्या है, जाना इनका difference चोड़ा तो कितना आ रहे है, 0.9, 0.9 difference कम है, difference कितना होना चाहिए, 1.7 से कम होना चाहिए, तो हम इसको क्या मांते है, covalent, यानि कि बीच में ही है, बस थोड़ा सा इधर उगर है, तो ये थोड़ा सा chlorine की तरफ shifted होगा, इधर की तरफ shifted होगा, तो ये bond तो covalent होगा, लेकिन कैसा होगा, polar covalent होगा, तो हम क्यों कह सकते हैं, covalent bond के defined के लिए, when two more electronegative atom, though more electronegative atom, having electron negativity difference, जिनका difference एक पंट साथ से कम है, जब वो infinity से पास पास आते हैं, तो वो एक, दो या तीन electron की sharing करके, क्या बनाते हैं, single double या triple bond बनाते हैं, और उसको हम क्या करते हैं, covalent bond करते हैं, ये जो covalent bond है, ये तो टाइप का होगा होगा है, एक तो polar और एक non-polar, polar और non-polar में क्या है, when electron negativity difference, delta x is equal to 0, तो shared pair बीच में रहता है, ये जब तर होगो diatomic होते हैं, तो हम उसको कहते हैं non-polar, when delta x is equal to 0, और polar, when delta x जो है, delta x greater than to 0 है, और less than क्या है, 1.7, आप इसको ऐसे लिख सकते हो, delta x की value greater than 0, और less than क्या है, 1.7, तो इसको हम बोलते हैं, polar covalent bond, ये तो covalent compounds बनते हैं, इनकी properties क्या होती हैं, इनकी properties होती है, कि ये जो bond बना, क्योंकि ये directional है, ये bond directional होता है, xCl, ये आपने लिया CH4, तो CH4 में आप क्या देखते हो, इस तरह से स्थत्र, तो यहां इनकी direction fix होती है, कि carbon में इसी direction में चार bond बनाने हैं, तो इसी लिए directional होने के कारण, ये क्या होते हैं, ज्यादा strong होते हैं, फस्तिंग, लेकिन फिर भी, ये gas की form में होते हैं, liquid की form में होते हैं, या powder जैसे होते हैं, ये strong crystal की form में नहीं होते हैं, क्यों? क्योंकि जैसे आपने ये एक CH4 बना दिया, जिसमें एक carbon और chart hydrogen है, ये दूसरा CH4 है, एक carbon और chart hydrogen, ये एक carbon chart hydrogen, ऐसे अगर N number of methane molecules आते हैं, तो क्या होता है? ये तो primary bonding है, जो strong है, लेकिन इस molecule, इस molecule और इस molecule के बीच में जो force होता है, वो कौन सा होता है? weak wonderwall force, जब ये weak wonderwall force होता है, तो इसी लिए molecule, molecule आपस में पस-पस नहीं आते, या तो वो gas होते हैं, या इतना पास आते हैं, कि liquid ही बनता है, और अकर solid भी बनता है, तो कैसा बनता है? वो powder like solid बनता है, क्योंकि जब आप इसको boil करोगे, तो क्या होगा? ये वाला bond break होने वाला है, जो weak wonderwall force है, या अगर इनके बीच में hydrogen bond है, secondary, मो break होने वाला है, वो weak है, primary से, तो इसी लिए इनका जो boiling point और melting point होता है, वो क्या होता है? काफी low होता है, जब इनका boiling point, bending point का फी low होता है, तो room temperature पे अगर आपने जैसे पानी, पानी भी क्या है? Covalent compound है, oxygen की कितनी थी? 3.1, hydrogen की कितनी थी? 2.1, तो देखो बहुत items है, more electronality, difference जो है, वो कितना है आपका? 1.4, again less than 1.7, तो ये covalent है, लेकिन एक पानी का molecule, दूसरे पानी का molecule, तीसरा पानी का molecule के बीच में जो bond है, वो hydrogen bond है, वो weak है, इस से? Primary bonding से, तो इसलिए ये क्या होता है? Volatile, यानि कि room temperature पे इनकी वैपर्स बनती है, आपने देखा, कपड़े को आप बहार सुखाते हो, तो कपड़े अपने आप सूख जाते हैं, आपको अलग से घरम करना नहीं पड़ता, या कहीं, टेबल पे, कप में, किसी में पानी पड़ा है, तो वो दिले-दिले क्या होता है? अपने आपी room temperature पे volatile हो जाता है, क्योंकि वो equivalent है, अगर water ionic होता, तो नहीं होता, जैसे NACR, नमक को आप टेबल पे छोड़ दो, दस दिन के लिए, दस दिन बादे को उतना ही नमक आपको मिलेगा, तो इट मिंस नमक क्या था? Non-molatile, जबकि water, carosinoid, acetone, यह सब क्या है? volatile है, फिर यह bad conductor होते हैं, यानि कि अगर यह liquid form में, तो यह pure है, तो यह good conductor नहीं होते, क्योंकि इनके पास positively charged ions नहीं है, insoluble in water, यह पानी में soluble भी नहीं होते, क्योंकि आपको बताया था, light dissolves, light dissolves, light dissolves, polar हो पोलर होता है, जो non-polar हो नहीं होते, तो क्योंकि इनकोवलेंट कंपाउंट्स नहीं पोलर होते हैं, बहुत थोड़े से ही ऐसे हैंगा पोलर है, पोलर जैसे HCL है, वो पानी में soluble हो जाता है, लेकिन जगा तर कंपाउंट्स जो होते हैं, वो पानी में soluble भी होते हैं, जैसे बेंजीन है, अच्री के आपाउंट्स नहीं पेजा है , यूयवलिटी को समझा लेते हैं, तो यह था कोबलेट बावन्टु बिलकुल ऐसा ही होता है, coordinate bond coordinate bond में क्या होता है when two more electronegative atom यानि कि दो atom दोनों की negativity जादा है जैसे covalent में जादा होती थी infinity से पास-पास आ रहे है having electron negativity difference less than 1.7 बेलकुल covalent की तरह है come closer and share pair of electron of one atom यानि कि pair of electron of one atom दोनों share करते हैं तो उसको हम क्या बोलते है coordinate bond इस coordinate bond को denote करनी के लिए हम क्या करते हैं एक arrow sign लगाते हैं arrow ये बताता है कि इसने दो electron किसको दिये इसको दिये नहीं sharing में दिये यहीं पर हमारा misconcept होता है कि हम क्या समझते है ये इस arrow से कि भाई ये donor है, ये acceptor है donor में जाकिए दो electron acceptor को दे लिए no, उसमें उसको दिये नहीं है अगर ये donor इसको दो electron देता तो ये plus 2 बनता और ये minus 2 बनता यहां ऐसा नहीं है electron के transfer के लिए condition किया है कि electron negativity difference should be greater than 1.7 और यहां अपने क्या लिया है less than 1.7 लिया है तो ये सिर्फ यहां तक देता है center तक और इस electron pair को दोनों आइटम क्या करते हैं share करते हैं दोनों का उस पे right होता है और ठीक जैसे covenant bond में negativity difference के हिसाब से थोड़ा सा left right हो सकते हैं और इसके पास नहीं रहेगा सेम वे में ये पेर भी ये इसके पास नहीं रहेगा ये डिपेंड करता है कि वो center में रहेगा या थोड़ा साहिधर रहेगा इस बात पर डिपेंड करता है कि जिन दो एटम्स ने coordinate bond बनाया है उनकी negativity difference क्या है किसकी ज्यादा है किसकी कम है और कितनी कम कितनी ज्यादा है तो इटमिल्स जो ये coordinate bond था ना तो ये पूरा कोवलेंट है कि दोनों अपना अपना electron लगाए ना ही ये पूरा क्या है कोवलेंट ना आइनिक कि दो electron पूरे shift हो जाए इधर से इधर की तरफ तो ये क्या है दोनों के बीच कर तो इसलिए आप इसका एक example ये समझ सकते हैं जैसे NS3 इसके पास long pair है ये BF3 इसके पास vacant orbital है इसने अपने field का इसने अपने vacant का क्या किया overlapping की और ये दो electron दोनों में share हो गए तो ये जो compound बना इस compound की इस bond की properties ना तो पूरी ionic जैसे होती है ना पूरी covalent जैसे होती है तो कैसी होती है दोनों के बीच के होती है लास्ट वीडियो वे डिसकस कि ionic compounds हाग hard और यहां हम पढ़ रहे हैं तो ये क्या होंगे बीच के से होंगे ionic compounds का matting point boiling point है वो काफी high होता है इनका covalent का क्या है low तो इनका क्या होगा ये volatile है वो non-volatile थे तो ये क्या होंगे बीच के से होंगे ये bad conductor है वो good conductor है इनकी conductivity क्या होगी insolubal inverter तो ये क्या होंगे इनकी partial solubility होगी थोड़ी बहुत हो भी सकती है थोड़ी बहुत नहीं depend करेगा कितनी polarity है and they are soluble in organic solvent वो soluble क्या थे water में insolubal थे organic में तो ये क्या होंगे water में नी partly soluble और organic compounds solubents में भी क्या होंगे तो ये था coordinate bond और इनके next में हम देखेंगे करेंगे करेंगे करेंगे